हेलो फ्रेंज, दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि जब ही किसी जोड़ी की शादी होती है तो लब मेकिंग करते समय पहली बार, यानि कि फर्स ट्राइट में उन्हें काफी ज्यादा हिच की चाहट महसूस होती है ऐसा केवल इस वज़े से नहीं होता है क्योंकि वो उनकी लाइफ में पहली बार होता है, ऐसा कई बार और कार्णों की वज़े से भी होता है और अब एक सर्वे ये भी खुलासा किया है कि अमूमन 40% लोग अपनी फर्स नाइट पर अच्छे तरीके से प्रिजेंटेशन नहीं दे पाते हैं और नहीं अच्छे तरीके से पॉल प्ले कर पाते हैं, जिसकी वज़े से उनकी फर्स नाइट स्पोईल हो जाती है इसलिए अगर आप ही चाहते हैं कि आपके साथ ऐसा ना हो तो आपको अच्छे तरीके से अपने वाइफ या फिर हस्बेंट के साथ सबसे पहले अपने रिष्टे को अच्छा बनाना चाहिए रिष्टे को अच्छा बनाने के लिए आपको इस दूसरे को समझने की जरूरत पड़ेगी एक दूसरे को समझने के लिए ज्यादा से ज्यादा बाते करें एक दूसरे के साथ सारी चीजों को शेर करें ताकि आप एक दूसरे के साथ understanding और compatibility को बिठा पाएं ताकि आपको जब भी आपकी शादी हो तो उस समय हिच की चाहत महसूस ना हो और आपकी फर्स नाइट बिल्कुल भी स्पाइल ना हो सो दोस्तों इस बात को ध्यान में जरूर रखिए मेरी beauty और healthy related videos को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजी